नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से आशा करते हैं आपका पूरा परिवार स्वस्थ होगा और काफी तरक्की कर रहे होंगे। मित्रों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ग्रहों की गणनाओं के अनुसार आने वाला समय आपके लिए कैसा रहेगा। मनुष्य के जीवन में दुख और सुख लगा रहता है। मनुष्य अपने कर्म के अनुसार सुखों की प्राप्ति करता है तो वहीं कर्म के अनुसार कई प्रकार के दुखों को भोगना पड़ता है। और वहीं ग्रहों के अदल बदल के कारण, ग्रहों के परिवर्तन के कारण मनुष्य को जीवन में सुखों की प्राप्ति होती है तो कई प्रकार के कष्टों और समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है। ऐसे में मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आपका आने वाला समय कैसा रहेगा। आपको कौन से क्षेत्र में कार्य करने से धन दौलत की प्राप्ति होंगी, मान सम्मान इज्जत पर प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगी, घर वाले परिवार वाले किस प्रकार से आपका सहयोग कर सकते हैं, किस प्रकार से आपके मान सम्मान इज्जत पर प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होंगी, आपके जीवन में धन लाभ की प्राप्ति किस प्रकार से होंगी, कार्य क्षेत्र में आपके सभी रुके पड़े कार्य किस प्रकार पूरे होंगे, आप अपने जीवन में किस प्रकार और ज्यादा सफल हो सकते हैं, जो लोग आपके जीवन में कई प्रकार की मुश्किलों को उत्पन्न कर रहे हैं उन सभी से किस प्रकार आप छुटकारा पा सकते हैं। मित्रों, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आज आपकी राशि के स्वामी छठे भाव में शनि और बृहस्पति के साथ होंगे तथा चंद्रमा एकादश भाव में रहेंगे, जिसकी वजह से आपको आपके भाग्य का पूर्ण सहयोग मिलने वाला है। और पूर्ण सहयोग जिस भी जाति का व्यक्ति को भाग्य का मिलता है उसकी राशि की गणना के अनुसार भाग्य के सहयोग की वजह से आपके सभी बिगड़े कार्य पूरे होते हैं और आपके जीवन में समस्त प्रकार की समस्याओं से आपको छुटकारा भी प्राप्त होता रहता है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आज इन सभी ग्रहों की रचना के अनुसार आप कठिन परिस्थितियों से बाहर निकल पाने में सफल होंगे। आप विरोधियों पर भारी पड़ेंगे। कोर्ट कचहरी से जुड़े मामलों में आपको सफलता मिलेगी। जो लोग बेरोजगार हैं, कई लंबे समय से रोजगार की तलाश कर रहे हैं, परंतु फिर भी उन लोगों को बेरोजगारी का सामना करना पड़ रहा था। बेरोजगारी का सामना वे लोग कई सालों से, कई दिनों से, कई महीनों से कर रहे थे, तो उन लोगों को आज शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। या तो आप खुद का व्यापार कर सकते हैं, या तो आप किसी नई मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब पा सकते हैं, या आपको कोई गवर्नमेंट जॉब का ऑफर मिल सकता है।
यानी आपकी बेरोजगारी आज दूर होने वाली है। नौकरी की स्थितियाँ भी आपके काफी मजबूत होंगी। जो लोग पहले से रोजगार कर रहे हैं, जो लोग पहले से नौकरी पेशे वाले हैं, उन लोगों को भी नौकरी के क्षेत्र में बेहतरीन सफलता की प्राप्ति होगी, यानी आप पहले से काफी ज्यादा सफल हो सकोगे और बेहतरीन तरीके से कार्य को अंजाम दे सकोगे, जिनकी वजह से आपके बॉस, आपके सहकर्मी, आपके जो भी कलीग्स हैं, वो सारे के सारे आप पर प्रसन्न होंगे, आपसे प्रभावित होंगे और आपके बारे में सोचेंगे, विचारेंगे और आपको नई जगह नौकरी देने का, नए आपके प्रमोशन करने का या फिर आपकी सैलरी में बढ़ोतरी करने का सुझाव दे सकते हैं या आप ये ऑफर पा सकोगे। तो इसलिए आज आपको भाग्य का सहयोग मिलने के कारण यह घटनाएँ भी, यह सारी बातें भी आपके जीवन में होने वाली हैं। इसी के साथ जो लोग प्रेम प्रसंग में हैं, प्रेम प्रसंग करने वालों को बताना चाहूंगा कि आज के दिन आपका बेहद ही रोमांटिक रहेगा। आप अपने जीवन में काफी ज्यादा सुधार देख सकोगे। प्रेम जीवन में चल रहे मनमुटाव आज आपके दूर होंगे। सगे संबंधी के साथ आपके रिश्ते मजबूत होंगे। कार्यक्षेत्र में भी आपको बेहतरीन सफलता की प्राप्ति होंगी। बिजनेस व्यापार करने वालों को भी आज अच्छी खुशखबरी प्राप्त होने वाली है। कार्यक्षेत्र में भी आप लाभ की प्राप्ति कर सकोगे। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आज आप बिजनेस के क्षेत्र में कहीं विदेश यात्रा पर जाने का मौका पा सकते हैं, या फिर आप इस समय अगर आपकी राशि के स्वामी के राशि स्वामी के छठे भाव में इस समय होना आपके स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा चिंता का विषय हो सकता है। आपका स्वास्थ्य इस समय थोड़ा सा आपको परेशान कर सकता है, लेकिन यह थोड़े समय के लिए होगा। आपके स्वास्थ्य में बहुत जल्द सुधार देखने को मिलेगा और सुधार होने की वजह से आप काफी ज्यादा अपने आप को फुर्तीबाज महसूस कर सकोगे और आप अपने जीवन में काफी अच्छे खासे लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं। कारोबार के क्षेत्र में बिगड़े हुए सारे कार्य बनेंगे और आपको इस समय गाड़ी संभल कर चलने की जरूरत होगी। जी हाँ, अगर आप वाहन का वाहन चलाते हैं तो आपको वाहन सावधानीपूर्वक चलाने की जरूरत होगी, क्योंकि वाहन चलाते समय आप जितनी भी जरूरी चीजें होती हैं वो सारे साथ लेकर चलने की कोशिश करें, साथ में ले लें, उसके बाद चलें। आज नहीं तो आप इस समय पुलिस चेकिंग के दौरान आप पकड़े जा सकते हैं, इसलिए आप सारे डॉक्यूमेंट्स को केयरफुली साथ में लेकर चलें। आज आप किसी लंबी ट्रेवलिंग करने का मौका पा सकते हैं। जीवन साथी के साथ लॉन्ग ड्राइव पर घूमने जाने का मौका भी प्राप्त कर सकोगे या किसी आप तीर्थ स्थान की यात्रा पर कर सकते हैं।
तीर्थ स्थान की यात्रा अगर आप बहुत लंबे समय से योजना बना रहे हैं, बहुत लंबे समय से अगर आप कहीं जाने का प्लान बना रहे हैं, तो वह योजनाएँ आज आपकी सफल होती हुई दिख रही हैं। घरेलू खर्चों पर ध्यान देने की कोशिश करें, क्योंकि आपके बेफिजूल के खर्चे भी इस समय काफी बढ़ रहे हैं। बेफिजूल के खर्चों को कंट्रोल करने की कोशिश करें। बेफिजूल के खर्चे अगर करोगे तो आपको लेने के देने पड़ सकते हैं, इसलिए बेफिजूल के खर्चों में आपको कटौती करने की जरूरत होगी। इनकम के क्षेत्र में बढ़ोतरी होने से आपका मन प्रसन्न रहेगा और इनकम भी बढ़ेगी। इसी के साथ जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि आपके सैलरी में बढ़ोतरी हो सकती है, प्रमोशन हो सकता है, आपके बॉस आपके साथ काफी प्रभावित हो सकते हैं। अगर आप नौकरी पेशा वाले हैं और कॉरपोरेट बिजनेस करते हैं या नौकरी करते हैं तो दोस्तों आज के दिन आपको जो है सावधान रहने की जरूरत होगी, क्योंकि आप पर कोई लांछन लगा सकता है, आपके साथ कोई धोखाधड़ी कर सकता है। इसलिए आपको अपने सहकर्मियों से, सहयोगियों से और कलीग से भी थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत होगी। अगर आपको किसी पर डाउट है तो उससे बिल्कुल आप सावधान रहें, क्योंकि आज आपके साथ वह छल भी कर सकता है। आज आप अपने प्रियतम के साथ मीठी-मीठी बातें कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगेगा और इससे आपका प्रेम जीवन में तनाव भी कम होगा और आप एक दूसरे के साथ पारिवारिक संबंध को काफी बेहतर कर सकते हैं। आज आपका भाग्य का साथ मिल रहा है, जिससे कि आप अगर राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो, तो राजनीतिक से जुड़े हुए लोगों को भी आज अपार सफलता की प्राप्ति होती हुई दिखाई दे रही है। आज आपको सुख का संकेत प्राप्त होगा, सुखद वातावरण आपके चारों तरफ बना रहेगा, बौद्धिक सुखों का आनंद ले सकोगे और दाम्पत्य जीवन में आपका खुशी से भरा रहने वाला है। मित्रों, जो लोग अविवाहित हैं, जिन लोगों के विवाह के मार्ग में कई प्रकार की बाधाएं आ रही हैं, लंबे समय से प्रयास करने के बाद भी आपका विवाह का योग नहीं बन रहा है, तो आज के दिन आप इस विषय में काफी सुधार हो सकता है। आप गौ माता को हरा चारा खिलाएं और हो सके तो आप रोटी भी गौ माता को देने की कोशिश करें। ऐसे में आपके जितने भी ग्रह हैं वह शांत होंगे और आपको सहयोग करेंगे। आपके भाग्य का आसमान में बुलंदियों को छूना साफ-साफ दिखाई देगा और आपके सभी रुके हुए कार्य भी पूरे। आज के दिन अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ मिलने का मौका पा सकते हैं। आप किसी पुराने दोस्तों के साथ फिर से जुड़ सकोगे और फिर से मुलाकात कर सकते हैं। तथा अगर आपका कोई काम नहीं बन रहा है।
बहुत लंबे समय से आप किसी कार्य के पीछे पड़े हुए हैं और वह कार्य बन नहीं रहा, तो ऐसे में आज आपका रुका हुआ कार्य भी पूरा होगा और कहीं से रुका हुआ धन भी आपको वापस मिल सकता है। धन के क्षेत्र में भी आपकी बढ़ोतरी होगी। कार्य क्षेत्र में भी आपको सहयोग और सम्मान की प्राप्ति होने वाली है। आज आप मांगलिक कार्यक्रम में शामिल कर सकते हैं। आप किसी रिश्तेदार, रिलेटिव या किसी दोस्त की पार्टी फंक्शन में इनवाइट किए जा सकते हैं, आप वहां जा सकते हैं। आप किसी की शादी में जा सकते हैं, मांगलिक कार्यक्रम में शामिल हो सकते हैं, लेकिन आप वहां भी विरोधियों से सावधान रहें। मित्रों, आप लोगों को आज के दिन कामकाज के सिलसिलों में कहीं लंबी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है, जिससे कि आपका दिन आज भागा दौड़ बढ़ा रह सकता है। एक साथ कई कामों में व्यस्तता देखी जा सकती है। आप एक साथ कई कामों को करने का प्रयास भी कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप थोड़े से तनाव या मेंटलिटी डिस्टर्ब हो सकते हैं। परंतु इस समय आप अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करते हुए धन को प्राप्त करने में सफल होंगे और सारे काम जो भी आप हाथ में लेंगे, एक दो को छोड़कर आपके सारे के सारे कार्य बनेंगे। भाग्य भी आपका साथ दे रहा है, जिसकी वजह से नजदीकी लोगों के साथ आपके संबंध भी काफी अच्छे होंगे। परंतु आज बेफजूल की बातों में अपना दिन जाया न करें, बेफजूल के चर्चाओं में आप अपना समय को बर्बाद न करें। आपको अपने सेहत को लेकर काफी ज्यादा सतर्क और संभल कर रहने की जरूरत है, क्योंकि सेहत आपका इस समय काफी ज्यादा देखा जा सकता है कि आपको थोड़ा सा मुश्किलों में डाल सकता है, इसलिए आप सेहत को लेकर सावधान रहें। खान पान पर विशेष ध्यान देने की जरूरत रहेगी। भाग्य में भी उतार चढ़ाव रहेगा, लेकिन यह समय के साथ आपका अच्छा होगा। कुछ महत्वपूर्ण कार्य जो रुके हुए थे उनको आप धैर्य के साथ पूरा कर सकोगे और धैर्य के साथ अगर प्रयास करोगे तो दोस्तों के सहयोग की वजह से आपके वो सारे के सारे रुके हुए कार्य भी पूरे हो जाएंगे। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा के साथ जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी।